paragraph tag क्या होता है paragraph tag को हम क्यों use करते हैं heading tag क्या होता है heading tag की कौन-کون सी types heading tag को हम क्यों use करते हैं आंचे detail में बात करते हैं तो दौस्तो इस पिछली video में हमने html का basic syntax ही करता अगर आपने वो video नहीं देखी और आप html का basic syntax समझना जाते हैं और अगर आपने अब तक मेरी HTML की playlist को access नहीं किया तो आप उसको भी access कर सकते हैं उसमें मैं HTML को full detail में पढ़ा रहा हूँ तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको p tag को use करना सिखा हूँगा तो आपने क्या करना है बिसी के लिए अपने body tag के अंदर अपना p tag लिखना है और वो कैसे लिखेंगे यह basically p tag का syntax है इस तरीके से आप लोग p tag लिखेंगे और p tag का मतलब है paragraph tag जब भी आप लोग ने कोई detail लिखने हैं कोई description लिखने हैं कोई details आप paragraph लिखना हूँ तब आप लोग basically p tag का use करना तो किसमें यहाँ पर कुछ भी लिख रहता हूँ आप देख सकते हैं जो भी हम लोग ने browser में लिखा था वो हमारा यहाँ पर आ चुका है यह basically p tag का काम होता है जो भी हमारा paragraph type content होता है जो हम लोग website में दिखाना चाहते हैं वो basically हम लोग p tag लिख लेते हैं तो किसे एक website आपके सामने open है इसमें यह जो something knows about our cases लिखा हुआ है यह basically p tag में लिखा हुआ है आप इसके source code में यह जाकर देख सकते हैं इसका source code कैसे open होगा आप किसी भी website में जाकर right click किजिए और view source code पे क्लिक करें तो आपके source code जाए वो open हो जाएगा तो यहाँ पर जो p tag में आपको दिखा दिया है यह basically मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ जाए कि हम जो भी tag use कर रहे हैं इसका क्या फाइदा है और उसको क्यों use कर रहे हैं तो guys जो अब हमारा अगला tag होगा वो basically heading tags होगे और heading tags basically 6 types के होते हैं heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5, heading 6 तो सबसे पहले हम लोग heading 1 से start करते हैं तो मैं यहाँ पर लिकूँगा h1 और यहाँ पर लेकूँगा heading 1 इसको save करता हूँ और browser में जाके आपको दिखाता हूँ तो guys आप देख सकते हैं यह हमारी heading 1 जो है वो basically आ चुकी है इसी तरीके से guys मैं इसको copy करता हूँ 2, 3, 4, 5, 6 इसको मैंने 5 दफा मजीद copy कर लिया है और यह heading 2 के लिए यहाँ पर भी 2 कर दूँगा इसी तरीके से guys जितने भी h2 है उसके बाद h3 यहाँ पर भी h3 कर heading 4, h4, h5, h6 तो guys जितने भी हमारी heading थी वो basically हमने लिख लिए है अब आपको इसको browser में जाकर दिखाता हूँ और boom guys आप देख सकते हैं जो heading थी वो basically आ चुकी है heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5, heading 6 इसको खुद आप लोग अपने सामने देख सकते हैं यह basically sizes का फरक होता है heading 1 होती है, heading 2 उससे छोटी, heading 3 उससे छोटी, heading 4, heading 5 उससे छोटी, heading 6 सबसे छोटी तो guys जो भी website का layout आपने बनाना हो, मतलब जैसी website आपने बनानी हो अगर आपको heading बड़ी चाहिए, तो आप H1 tag का यूज करें अगर आप चाहते हैं नहीं यार हमें heading छोटी चाहिए, तो आप H2 का यूज करें और अगर आपको सबसे छोटी चाहिए, तो आप H6 का यूज क